नमस्कार, कर्नाटक से बहुत बड़ी खबर है। कर्नाटक का नाटक अब खत्म होने के कगार पर है, क्योंकि आज स्पीकर ने कहा था कि आज ही मैं फ्लोर टेस्ट कराऊंगा, चाहे शाम हो जाए रात हो जाए, किसी भी समय आज मैं अपने वादे से पीछे नहीं हटूंगा, क्योंकि सिद्धरामैया तीन दिन का समय मांग रहे थे, बुधवार तक एच डी कुमारस्वामी भी तीन दिन का समय मांग रहे थे, लेकिन अब एच डी कुमारस्वामी इस्तीफा देने जा रहे हैं। ये बड़ी खबर है कर्नाटक के विधानसभा में अभी जो हलचल हो रही है वो बड़ी खबर है। एच डी कुमारस्वामी को लग गया है कि अब उनके पास बहुमत नहीं है, आंकड़े नहीं जुटा पाए हैं। जो दो निर्दलीय एमएलए थे उन्होंने भी सपोर्ट नहीं किया। मायावती ने भी आखिरी समय पर एच डी कुमारस्वामी को सपोर्ट करने के लिए अपने एच नागेश विधायक जो हैं उनको सब बोला था, लेकिन वो मुंबई में ही रहे। उन्होंने तो सुप्रीम कोर्ट में अर्जी दे दी कि यहाँ पर सरकार अब अल्पमत में है, कृपया इसको फ्लोर टेस्ट जल्दी कराए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उस बात को स्वीकार नहीं किया। लेकिन ये बात यहाँ पर स्पष्ट हो गई है कि शायद आज ही इस्तीफा देने जा रहे हैं, क्योंकि एच डी कुमारस्वामी ने समय मांगा है राज्यपाल से मिलने के लिए, क्योंकि राज्यपाल ने दो वार्निंग दे रखी है, अब तीसरी वार्निंग एच डी कुमारस्वामी संभाल नहीं पाएंगे, क्योंकि एच डी कुमारस्वामी को लग गया है कि राज्यपाल बहुत गुस्से से लाल हो गए हैं। उनके गुस्से को बचने के लिए उन्होंने इस्तीफा देने का जो प्लान बनाया है, सूत्रों से पूरी खबर आ रही है कि इस्तीफा देने जा रहे हैं, ये पक्की खबर लग रही है, क्योंकि राज्यपाल से इतने दिनों से तो मिले नहीं, लेकिन आज जिस तरीके से एच डी कुमारस्वामी मिल रहे हैं, या तो राज्यपाल ने उनको संदेश भेज दिया है कि अब ज़्यादा तुम्हारी नौटंकी नहीं चलेगी, तुम्हारा स्पीकर का ड्रामा भी नहीं चलेगा, तुम्हारा ये डिस्कशन का पता नहीं कि-, कितने दिनों से ये डिस्कशन चल रहा है, तमाम एक हफ्ते से वहाँ पर असेंबली में पता नहीं क्या ड्रामा हो रहा है। कर्नाटक का नाटक जो है कि ख़त्म होने के कगार पर नहीं है। सुप्रीम कोर्ट भी देख रहा है, राज्यपाल भी देख रहे हैं, केंद्र सरकार भी देख रही है, लेकिन जिनके पास बहुमति नहीं है, एच डी कुमारस्वामी कुर्सी पर ऐसे चिपक गए हैं जैसे उन्होंने किसी उनके चेयर पे फेविकॉल ज़्यादा ही चिपका लिया है। अब देखा जा रहा है कि ऐसा लगता है कि एच डी कुमारस्वामी के उल्टी गिनती शुरू हो गई है। तो जिस तरीके से कर्नाटक का नाटक तमाम दिनों से देखा है कि जिस तरीके से पंद्रह से इक्कीस विधायकों ने बगावत की कांग्रेस पार्टी से, कांग्रेस पार्टी से जिस तरीके से उन्होंने वहां पे ऐसा गठबंधन बनाया जहां कोई मेल नहीं था, चुनाव में एक दूसरे के विरोध लड़े, तो JDS जहां पर कांग्रेस के विरोध में लड़ा, कांग्रेस वाले JDS के विरोध में लड़े, लेकिन पाँच सालों तक लगातार JDS वाले कांग्रेस को गाली देते रहे, कांग्रेस के कुशासन को कोसते रहे, सिद्धरमैया पर अटैक करते रहे, लेकिन जैसे ही चुनाव में जीते कांग्रेस ने BJP को बाहर करने के लिए, जो BJP 105 विधायक जीती थी वो पहले नंबर की पार्टी को बाहर करने के लिए एचडी कुमारस्वामी और कांग्रेस ने उनको बाहर का रास्ता दिखाया और वहां पर खुद कुर्सी पर काबिज हो गए। Rahul Gandhi यहां पर आंखें मूंद बैठ के यहां पर इस तरीके से गेम रचा गया। किस तरीके से तमाम पार्टियां Bengaluru में वहां पर इकट्ठा हुई, किस तरीके का तमाशा दिखा, लोकतंत्र का हनन होता हुआ दिखा, किस तरीके से उन्होंने लोगों के मैंडेट के साथ ये भेदभाव किया। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कर्नाटक का नाटक अब समाप्ति की ओर है, क्योंकि कभी भी इस्तीफा दे सकते हैं राज्यपाल से जब मिलेंगे एचडी कुमारस्वामी, क्योंकि स्पीकर ने आज बोला है कि किसी भी कीमत पर आज ही फ्लोर टेस्ट होगा, तो लगता है रात को फ्लोर टेस्ट होगा, क्योंकि BS yeddyurappa ने अपने विधायकों को सबको बोला है कि जल्दी समय पर विधानसभा पहुंच जाएं, सभी विधायक वहीं पर अवेलेबल रहें। तो ऐसा लगता है कि आज ही फ्लोर टेस्ट होगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा था कि अगर हम वो निर्दलीय विधायक हैं जो दोनों ने अर्जी डाली थी, उन्होंने कहा था कि अगर इस पे हम देख रहे हैं, अब समय मिलेगा तो हम इन पर निर्देश दे सकते हैं। तो ऐसा लगता है कि तमाम दिनों से जो सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया था कि आप बागी विधायक हैं उनको फोर्स नहीं कर सकते, उन पे कोई व्हिप जारी नहीं कर सकते, उनको विधानसभा में आने के लिए कोई मजबूर नहीं कर सकता है, तो कांग्रेस पार्टी उनको बर्खास्त भी नहीं कर सकती, कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी उनको उन पे कोई कार्रवाई नहीं कर सकती, जो वैधानिक कार्रवाई होती है उनको निलंबन के लिए। तो अब यहाँ पर कांग्रेस पार्टी खुद फंसी हुई है, कभी सिद्धरमैया का नाम आता है, कभी क्योंकि गुटबाजी कांग्रेस में है, खुद सारे कांग्रेसी विधायक एकजुट नहीं है और वो भी एचडी कुमारस्वामी को सपोर्ट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर ये सबसे बड़ी विडंबना है कर्नाटक के लोगों के साथ कितना भेदभाव हो रहा है कि वो जहाँ और राज्यों में वहाँ विकास की बात हो रही है, वो उनके उत्थान के लिए कार्य हो रहे हैं, लेकिन आपने देखा कि तमाम एक साल से लगातार ऐसे ही हो रहा है कि कभी कोई इधर भाग रहा है, कभी उधर भाग रहा है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये मिलावटी गठबंधन का हश्र है। क्या कांग्रेस पार्टी किस तरीके से लोगों के भले के लिए नहीं, जब आपके पास बहुमत नहीं है तब भी आप असेंबली को इतना लंबा खींचे जा रहे हैं, जब आपके विधायक ही आपके साथ नहीं है, आप आरोप लगाते हैं कि BJP वाले उनको खरीद रहे हैं। आप इतना जब आपने सरकार बनाई तो ऐसा लगता है कि JDS को आपने खरीदा या मुख्यमंत्री उन को आपने इतने पैसे में खरीदा। तो ये तमाम बातें हैं जो डी के शिव कुमार तमाम इतने बड़े पैसे वाले हैं, काफ़ी उन पर IT का छापा भी पड़ा। अब डी के शिव कुमार की तमाम कोशिशें जो थी कि वहाँ पर सरकार बनी रहे, उनका दबदबा बना रहे, लेकिन जैसे ही लोकसभा चुनाव में JDS का नुकसान हुआ या कांग्रेस का सफाया हुआ, JDS का भी सफाया हुआ, दोनों का गठबंधन बिल्कुल कर्नाटक की जनता को स्वीकार नहीं है। तो लगता है कि अब इस तरीके से पूरा साउथ India से कांग्रेस का सफाया हो गया, पांडुचेरी में बचे हुए हैं एक छोटे से स्टेट में जो भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो कांग्रेस की जिस तरीके से दुर्दशा हो रही है, पूरे सेंटर से भी इस्तीफों का दौर दे, देखा जा रहा है, वहाँ से भी इस्तीफा देखा जा रहा है। तो जब यहाँ पर अध्यक्ष ही गायब हैं तो कौन इतने बड़े संकट को बचा सकता है। तो अब BJP को चाहिए कि वहाँ पे सरकार बनाए। तो किस तरीके से कर्नाटक का नाटक होता है, क्योंकि अब असेंबली चल वहाँ पर चल रही है तमाम इतने दिनों से, काफ़ी जब छुट्टी थी विधानसभा की उससे पहले भी काफ़ी समय से वहाँ पर असेंबली में डिस्कशन हो रहा है। कितनी बार हर एमएलए वहाँ पर खड़े होके लंबा लंबा एक एक दो दो घंटे के भाषण देते जा रहे हैं। हर बार एच डी कुमारस्वामी खड़े होके पता नहीं क्या करते हैं, कभी स्पीकर बोलने लगते हैं। तो लगता है कि पता नहीं ये कैसी चर्चा है, लेकिन अब इसका अंत होने वाला है। ये ड्रामा अब नहीं चल सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की भी नज़रें हैं वहाँ पर, सेंटर गवर्नमेंट भी देख रही है और राज्यपाल के तो और पहले से ही उनको दो डेडलाइन दी, वो डेडलाइन पार कर चुके हैं स्पीकर भी और वहाँ के मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी। तो एच डी कुमारस्वामी पता नहीं किस उससे उन उन्होंने वहाँ पे सीएम का पद स्वीकार किया तो, तो उसके बाद रोते रहे। लेकिन ये बात बड़ी विडंबना है कि हमारे देश में जो तीसरे नंबर की पार्टी होती है वो मुख्यमंत्री बन जाता है, जिसको सबसे ज़्यादा Vote मिलते हैं वो अपोजिशन में बैठ जाता है, और जो जिसको हराने के लिए पूरे पार्टियां इकट्ठा हुई थी, सारे चुनाव उनके विरुद्ध लड़ा गया, वो मिलके दूसरे को सपोर्ट करके सरकार में आ जाती है। ये बात प्रमोद महाजन ने संसद में कही थी। वो बात काफ़ी उस पर काफ़ी हंसे हुए थे लोग, क्योंकि उन्होंने एक किस्सा सुनाया था। चाइना का डेलीगेशन जब आया था तो उन्होंने बताया कि किस तरीके की भारत की डेमोक्रेसी काम करती, तो उन्होंने इस कर्नाटका के नाटक को सही से बयां किया कि देखिए यहाँ पर जो अपोजिशन में होता है वो सबसे बड़ी पार्टी होती है, जो तीसरे नंबर की पार्टी होती है उसका प्रधानमंत्री होता है और जो सेकंड नंबर उसको सपोर्ट करती है। तो यहाँ पर भारत के लोकतंत्र की ये सबसे बड़ी कमी है कि यहाँ कोई भी मुख्यमंत्री बन सकता है। मधु कोड़ा जैसा एक सिंगल विधायक भी उसको मुख्यमंत्री बना देते हैं। तो ये कांग्रेस ने जिस तरीके से ये रचा है उसका ड्रामा अब एंड हो गया है। वहीं मुंबई में एमटीएनएल में बिल्डिंग में जो भारी भरकम आग लगी थी, काफ़ी लोग फंसे हुए थे, अब उनको सभी को कुशल निकाला गया है। ये अच्छी खुशखबरी है क्योंकि काफ़ी लोग फंसे हुए थे मुंबई की एमटीएनएल बिल्डिंग में और प्रशासन ने उन पे काफ़ी उनकी मेहनत से उन्होंने अपने इतना जान जोखिम में लेते हुए इतने लोगों को सकुशल बाहर निकाल दिया, सभी सुरक्षित हैं। ऑपरेशन, रेस्क्यू ऑपरेशन ख़त्म हो गया है, तो ये अच्छी खबर है। इसलिए हमने आपको बता दिया कि मुंबई में जो लोग इतने फंसे हुए थे वो सुरक्षित निकाले गए। अब देखते हैं कि कर्नाटक का नाटक का असली परिणाम क्या होता है। अब तक तो यही खबर है कि एच डी कुमारस्वामी इस्तीफा देने जा रहे हैं।